हाँ तो बेटा थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, a charge particle minus Q comma M is projected with velocity v in the direction of electric field of strength E in horizontal plane. Calculate the time in which the velocity of the particle becomes minus v. तो बेटा इसने क्या बोला कि जैसे अपने पास ये हॉरिजॉन्टल इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसमें बेटा हमने एक माइनस क्यू चार्ज को, है ना, माइनस क्यू चार्ज को क्या किया है, वेलोसिटी वी दी है in direction of uniform electric field E. तो बेटा मैंने इसको इस डायरेक्शन में वेलोसिटी वी दी है, ठीक है। तो इसको वेलोसिटी वी दी है तो बेटा बट इस पर जो फोर्स लगेगी वो तो बेटा ये नेगेटिव चार्ज है तो फोर्स किधर लगेगी, फोर्स तो पीछे की ओर लगेगी, तो फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगी। तो इसका ना धीरे धीरे इसकी वेलोसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो धीरे धीरे इसकी वेलोसिटी डिक्रीज होगी, यानी पार्टिकल आगे जाएगा, वेलोसिटी डिक्रीज होती जाएगी। मान लेते हैं यहाँ पे आके इसकी वेलोसिटी क्या हो गई, ज़ीरो। अब बेटा फोर्स तो अभी भी किधर लग रही है, पीछे ही लग रही है ना। तो अब बेटा ये किधर जाएगा पार्टिकल, पीछे, मतलब पहले आगे जाएगा और फिर वो किधर जाएगा, पीछे। तो पीछे जाएगा तो हमें उसकी वेलोसिटी बेटा ये पता करनी है कब वो माइनस वी हो जाती है, कब वो क्या हो जाती है, माइनस वी। तो बेटा मुझे बताओ कि इसमें जो फॉर्मूला होता है वो अपने पास होता है v equals to U plus A T, v equals to U plus A T. अब फाइनल वेलोसिटी बेटा उन्हें इसकी चाहिए माइनस वी, और इनिशियल वेलोसिटी इसकी क्या थी, वी। अच्छा ए की वैल्यू, ए की वैल्यू बेटा मैं क्या लिखूँ, क्या वो मैं minus Q E by M लिख दूँ, है ना, इंटू टी। तो बताना ज़रा अपने पास यहाँ क्या बनेगा, Q E by M into T equals to two V, ठीक है। तो यहाँ से बेटा अगर टी की वैल्यू को सॉल्व करूँगा तो बेटा टाइम का अपने पास आंसर क्या आ जाएगा, वो आएगा two M V upon Q E. तो बेटा टाइम का ये आंसर आ जाएगा two M V by Q V, ठीक है। चलो अब ज़रा ऊपर वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में बेटा क्या बोला हुआ है, कैलकुलेशन है बेटा, distance between proton and electron both having a magnitude this of a hydrogen atom is this. तो बेटा डिस्टेंस दे रखी है, चार्ज भी दे रखा है। Find the value of intensity of electric field produced on electron due to proton. तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी प्रोड्यूस होगी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बेटा कितनी प्रोड्यूस होगी, तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर ई का फॉर्मूला बन जाएगा के क्यू बाय आर स्क्वायर। तो बेटा के अपने पास क्या होगा, nine into ten power nine. अच्छा क्यू चार्ज इलेक्ट्रॉन का है तो one point six into ten power minus nineteen. अब डिस्टेंस, डिस्टेंस बेटा टेन पावर माइनस टेन दे रखी है तो उसकी स्क्वायर करूँगा तो बेटा ये क्या बन जाएगी, टेन पावर माइनस ट्वेंटी। तो बस बेटा इसको सॉल्व कर लो, सॉल्व कर लोगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए बेटा थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन उसने क्या बोला हुआ है, अच्छा फिफ्थ क्वेश्चन जो है अच्छा क्वेश्चन है बेटा। Two point charges each of Q are placed at A comma 0 and minus A comma 0. Third charge is placed at origin. If the resultant electric field at 0 comma is 0, then calculate Q. अच्छा क्वेश्चन है बेटा, देखो ज़रा कैसे करना है, मैं इधर कर रहा हूँ फिफ्थ क्वेश्चन ना। देखो तो उसने क्या बोला कि भाई अपने पास ना यहाँ पे कि तीन चार्जेस है बेटा, एक तो ये क्यू चार्ज है, ये भी क्यू चार्ज है, और यहाँ पे सेंटर पे है माइनस स्मॉल क्यू, ठीक है। ये बेटा किस पॉइंट पे रखा हुआ है, ये रखा हुआ माइनस ए कॉमा ज़ीरो पे, तो माइनस ए कॉमा ज़ीरो पे, इसका मतलब बेटा ये डिस्टेंस है ए, ऐसे ये ए कॉमा ज़ीरो पे है तो ये भी डिस्टेंस कितनी है ए, और यहाँ पे बेटा अपने पास पॉइंट क्या है, यहाँ पे अपने पास पॉइंट है ज़ीरो कॉमा ए, ठीक है। तो उसने बोला कि अगर इस पॉइंट पे, इसी पॉइंट पे जीरो कॉमा ए पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो है, है ना, तो क्यू की वैल्यू बताओ। चलिए ये सारे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। तो अब ज़रा मुझे बताओ इस क्यू की वजह से, इस क्यू की वजह से बेटा इस पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी वो आएगी इस डायरेक्शन में, है ना, और ऐसे बेटा इस क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी इस डायरेक्शन में, है ना। अच्छा ये डिस्टेंस भी बेटा क्या है ए, तो अगर तुम ये एंगल देखोगे तो बेटा इस, इस ट्रायंगल में ये जो एंगल बनेगा ये कितना बन जाएगा, 45 डिग्री, ठीक है। अच्छा तो बेटा इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक का एक ई का कंपोनेंट ऊपर आएगा, ऐसे ही इस ई का कंपोनेंट इधर आएगा, एक ऊपर आएगा, तो बेटा दोनों ई के कंपोनेंट ऐड हो जाएंगे। ये 45 डिग्री है तो बेटा ये भी एंगल 45 डिग्री बनेगा, ये वाला एंगल भी 45 डिग्री बनेगा। कहने का मतलब बेटा अपने पास ऊपर की ओर, है ना, ऊपर की ओर यहाँ जो फोर्स बची हुई रह जाएगी, है ना बेटा, यहाँ पे ऊपर की ओर अपने पास बनेगी टू ई साइन थीटा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगर इस पॉइंट पे नेट फोर्स लिखूँ, है ना, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना, net electric field E net, तो ई नेट बेटा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ two E sine theta plus Q की वजह से बेटा मैं लिख रहा हूँ ई डैश। चलो अब उसने बोला कि ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा इसमें कितनी है ज़ीरो, तो इक्वल टू बेटा लिख देते हैं ज़ीरो। तो ई डैश बेटा अपने पास क्या आ गई, ई डैश आ गई minus two E sine forty five, sine forty five बेटा कितना हो जाएगा वन बाय रूट टू। चलो अब ज़रा मुझे बताओ ई डैश क्या है, ई डैश है बेटा इस स्मॉल क्यू और उस पॉइंट जीरो कॉमा ए यानी ए डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड। तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूँ, K Q upon A square equals to क्या आ जाएगा माइनस टू ई, है ना। ई की वैल्यू अब क्या है, ई है इस चार्ज की वजह से बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड। अच्छा ये डिस्टेंस बेटा कितनी है, ये वाली डिस्टेंस जो मैं यहाँ पे डार्क कर रहा हूँ ये डिस्टेंस है बेटा अपने पास रूट टू ए। तो इसका मतलब ये डिस्टेंस अगर रूट टू ए है तो के क्यू बटा आर स्क्वायर लिखना है, तो के क्यू बटा रूट टू ए का स्क्वायर, तो ये बन जाएगा टू ए स्क्वायर इंटू क्या लिख दूँ वन बाय रूट टू। तो बेटा के से के जाएगा, है ना, टू से टू जाएगा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर जाएगा, तो स्मॉल क्यू का आंसर ध्यान से देखो, स्मॉल क्यू का आंसर वो अपने पास बनेगा minus Q by root two. ये आंसर है बेटा इसका। क्लियर है? चलो thank you.